अस्सलाम वालेकुम जी, आज हम आपके लिए ब्रेड का ऐसा यूनिक डेजर्ट लेकर आए कि आप इसे 10 से 15 मिनट में बहुत ही आसानी से बना सकते और बहुत ही इजी तरीका, टेस्ट तो इतना लाजवाब है कि आप इसे एक बार बनाएंगे ना तो आप इसे बार बार बनाएंगे। ना तो ये शाही टुकड़ा है, ना कोई ऐसी बहुत ही हेवी डिश है जिसमें आपको condense milk, cream, milk powder ऐसी कोई चीज़ डालने की ज़रूरत पड़े। ऐसी कोई चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ घर के दो से तीन इंग्रेडिएंट्स से ये इतनी डिलीशियस से डेजर्ट बनकर रेडी होगा। तो अगर आपको हमारी इसी तरीके की रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और आपके रिलेटिव में, फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए फिर हम अपने किचन की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं कि इस यूनिक से bread desert के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे। गैस पर एक मोटे तले की भगोनी रखेंगे, उसमें वन लीटर मिल्क लेंगे और मिल्क को 10 से 15 मिनट तक के अच्छे तरीके से पकने देंगे। मतलब कि पहले बॉईल आने देंगे और फिर स्लो फ्लेम पर हम इसे पकने देंगे। 10 से 15 मिनट तक हमें अच्छे तरीके से पकने देना है ताकि थोड़ा सा थिक हो जाए। और पकने के बाद में इसमें हम चीनी डालेंगे, 150 ग्राम चीनी डालेंगे। चीनी का रेशो वही है, अपने टेस्ट के हिसाब से हम कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और चीनी को मेल्ट होने देंगे और फिर से पाँच से सात मिनट स्लो फ्लेम पर इसे पकने देंगे ताकि चीनी डालने के बाद में जो पानी इसमें आ जाता है ना, यानी चीनी का पानी जो छुटता है, तो ये मिल्क और पतला हो जाता है। तो हमें थोड़ा थिक करना है। जब तक कि मिल्क थिक होता है तब तक कि हम छोटा सा एक बाउल लेंगे, टू टेबल स्पून इसमें कस्टर्ड पाउडर लेंगे। ये पिस्ता कस्टर्ड पाउडर है, आपको जो भी कस्टर्ड पाउडर का फ्लेवर पसंद है आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे वेनिला हो गया, पाइनएप्पल हो गया, स्ट्रॉबेरी हो गया, जो भी आपको पसंद है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने पिस्ता वाला इस्तेमाल किया। इसमें लगभग टू टेबल स्पून जितना हम मिल्क लेंगे और मिल्क लेने के बाद में इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि इसमें जितने भी लम्स हों निकल जाए, क्योंकि कस्टर्ड हो गया और कॉर्नफ्लावर हो गया, इसमें थोड़ा सा पानी या मिल्क डालने के बाद में जल्दी से इसमें के लम्स नहीं निकलते, तो हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। एक से दो मिनट हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, तब तक ये दूध भी अच्छी तरीके से पक चुका है, यानी थोड़ा थिक हो चुका है। कुछ नहीं करना, सिर्फ हमें थोड़ा सा मिल्क को थिक करना है ताकि इसका जो टेस्ट है बहुत अच्छा आ सके। और फिर इसमें हम धीरे धीरे करके जो हमने कस्टर्ड को मिक्स करके रखा है ना, तो कस्टर्ड डालेंगे और फिर एक स्पैचुला से या एक चम्मच से इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम जो है ना, तो अभी स्लो पर ही, अगर फुल फ्लेम पर रखेंगे ना तो कस्टर्ड में लम्स हो जाएंगे, क्योंकि हमें स्पैचुला डालने में थोड़ा टाइम लगता है ना। तो कस्टर्ड डालने के बाद में अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे और हमें जो कस्टर्ड की कंसिस्टेंसी इस तरीके की चाहिए ना, एकदम थिक चाहिए ना एकदम थिन चाहिए, क्योंकि हम इसे फ्रीज़ फ्रीज़ करेंगे यानी फ्रीज़र में ठंडा होने के लिए रखेंगे ना, कस्टर्ड हो या कॉर्नफ्लावर है बहुत ज़्यादा थिक हो जाता है। तो हमें टोटली टू टेबल स्पून इसमें कस्टर्ड यूज़ करना है। इसे दो से तीन मिनट अच्छी तरीके से पकने देंगे। इस तरीके से बबल्स आना चाहिए। अगर इस तरीके से कस्टर्ड में बबल आना चालू हो गया तो हमें समझ जाना चाहिए कस्टर्ड अच्छे तरीके से पक चुका है।
अब हम क्या करेंगे, गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक फ्राइंग पैन रखेंगे, इसमें ऑयल रहेंगे। अब अगर आपको डीप फ्राई करना है तो आप ऑयल इस्तेमाल करें, अगर आपको शैलो फ्राई करना है तो जो देसी घी होता है ना, थोड़ा सा देसी घी डाल के हम इसे थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। जो भी आपके पास में अवेलेबल हो आप उस हिसाब से कर सकते हैं। हम यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल लेंगे और जो ब्रेड है हमने उसके किनारे काट लिए और इसे अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। जो एकदम मिनी साइज़ ब्रेड होते हैं ना, जो दस रुपये का पैक आता है, वही हमने इस्तेमाल किया। सिर्फ हमने उसके किनारे निकाल लिए और उसे इस तरीके से ब्राउन होने तक के फ्राई करेंगे। और गैस की फ्लेम हमने फुल ही रखी है। और फ्राई करने के बाद में यहाँ पर एक बात ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि जब भी हम ये ब्रेड को ऑयल के अंदर से निकालें ना, तो इसे अच्छी तरीके से निथारें, क्योंकि ब्रेड के अंदर ऑयल बहुत ज़्यादा रह जाता है और ऑयल रह रह जाएगा ना तो ये जो डेजर्ट है बिल्कुल भी खाने में अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए हमें ऑयल बहुत अच्छी तरीके से इसका निथारना है और फिर हम एक प्लेट में इसे निकाल के रख देंगे। इसी तरीके से जो सारे ब्रेड है हम इसे फ्राई कर लेंगे। अगर आपको ऑयल में फ्राई नहीं करना तो हम डबल से आपको कहेंगे कि इसे जो देसी घी होता है उसमें शैलो फ्राई कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक जो भी हमारे पास में डिश हो डिश लेंगे और डिश में हम क्या करेंगे, कस्टर्ड धीरे धीरे करके डाल देंगे। अब यहाँ पर जो यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है, कस्टर्ड एकदम हॉट होना चाहिए। जैसे हम गरम करके कस्टर्ड साइड में फ्रीज में नहीं रखना, हमें इसी तरीके से गरम रहने देना है। और फिर हम इसे डिश में निकाल लेंगे और निकालने के बाद में इसमें थोड़े से क्रश किए हुए बादाम डालेंगे, यानी जो भी आपके पास में अवेलेबल हो नट्स वो डालेंगे, और नहीं भी डालें तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो हम यहाँ पर थोड़े से बादाम डालेंगे और फिर जो हमने ब्रेड को फ्राई करके रखा है ना, इसे अच्छी तरीके से हम निथार लेंगे ताकि इसका ऑयल सारा निकल जाए। और फिर ऊपर से हम इस तरीके से डेकोरेट करेंगे। तो हम तो डेकोरेट करने के लिए इस तरीके से ऊपर लगा रहे हैं, लेकिन आपको इसमें इसे अच्छी तरीके से डिप करना है ताकि जो एकदम गरम गरम कस्टर्ड है तो जो ब्रेड है वो अच्छी तरीके से सोक कर ले। और इसके ऊपर से हम क्या करेंगे, क्रश किए हुए फिर से नट्स डालेंगे। नट्स का वही आपके आपको जो भी पसंद है आप उस हिसाब से नट्स इस्तेमाल कर सकते हैं। तो लीजिए गाइस, यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही जल्दी बनने वाला bread desert रेडी है। और हमने डेकोरेट के लिए खाली ब्रेड को ऊपर रखा है। हम बाद में जो ब्रेड है इसे अच्छी तरीके से इसमें डिप कर देंगे ताकि जो ब्रेड है हार्ड ना रहे, एकदम सॉफ्ट हो जाए। तो लीजिए गाइस, यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन सा और बहुत ही यूनिक सा ब्रेड के डेजर्ट की रेसिपी रेडी है। तो आई होप गाइस आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। साइड में जो बेल बटन आता है उस कॉल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़।